हमें स्टेसमीद आप सभी का अभीयान फोर्टि आई में स्वागत है दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा आज सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसको आप जानते हैं एलक्ट्रिक करेंट के नाम से और धारा के नाम से जानते दोस्तों सबसे पहले समझेंगे चीजों को विद्धु धारा क्या होता है सबसे पहली बात करेंगे अलेक्रिक करेंट की बात करेंगे अलेक्रिक करेंट को आई से डिनोट करते हैं किसे डिनोट करते हैं सब आई से और इसका जो यूनिट होता है वह हमारा एंपियर होता है instant mpire होता है अगर बधर करते हैं जल króla का सबसे जारे जाने हैं और कह सकते हैं आपको मतलब क्यीं हो गया ममाने एक आने कि है civ को आप लोग आवेश को है और ताइम को आप लोग कर शक्थे हो तो मज़ल किया हो जाएगा से यहलाँ दोस्तों अब यहां तक हम लोग आये तो याद कीजएगा हम लोग पढ़ें थे Q बढ़ाबर ऑनी जब चार्ज में पढ़ा रहा था तो आपको पढ़ाया गया था Q बढ़ाबर एनी यानि आई बढ़ाबर आप लिख सकते हो Q के जगह पर N E N into E वर टाटी यह हमारा हो जाता है अब सवाल उठता है सर सवाल उठता है कि N क्या है सर N हमारा क्या है number of electron है क्या है सर number of electron E क्या है सर charge on electron है सथी क्या है सर charge on क्या है दोस्तों electron है याई आप कह सकते हैं electron electron पर क्या है दोस्तों क्या है दोस्तों आभेश है और ये क्या है सर एलक्ट्रोन की शंख्या है और इसके बारे में आपको पता है ये हमारा क्या है दोस्तों आभेश यंलिंट चार्ज के लिए यह फर्मुला हो गया यदि आपसे पूछेगा विद्धु धारा का विद्धु धारा का मात्रग यानी यूनित पूछेगा यूनित हमारा दोस्तों क्या होता है हमारी अम् construction है आपसे महत्पुर्ण चवाल है विद्धु धारा का फ्लो किदर से किदर की और होता है? हमेसा नियंद भीतु क्षेगा होगा, वहारा मी कषाने बीतु धारा का इपथ Euro का मतलब के तरमाः हमेशा उच्छ विभव से निम्न विभव की ओर होता है यह आप करा सकते हैं पोजेटिव से किश में होता है यह निगेटिव में होता है सब्सक्राइब अगर पूछेगा आपसे विद्धुधारा कैसी क्वांटिटी है ऐसा क्वांटिटी है जिसे आप आदिस रासी के नाम से जानते हैं आदिस रासी जबकी बात दिमार में हमेशा रखने की जबरत है विद्धुधारा के पास परिमान और दिशा दोनों होता है परिमान और दिशा दोनों होने के बावजूद भी यह एसकेलर है क्योंकि धैक्टर के लौ का पालन नहीं करता है इस कारण से electric current में magnitude और direction होने के बाद भी ये जो है अदिस रासी है clear है दोस्तों अब जब हम आते हैं सर जब हमेशा जब हम लोग आते हैं सर गौर्ड कीजेगा ओम का नियम की चर्चा होते भी दुधारा में ओम नहीं आये तो फिर दिक्कत है पाद्व नियर्जेंटेशन यह होता है सर अंप को सिंब्पॉलिक रूप से ये क्या करता हम ओम ऑम बोला कि भी परपोस्णल आई होता है यहीं छ्लौ है भी पर पोस्णल आई होता है यह कि इसका मतलब आप कर असक्ते हैं बॉल्ट जो है करेंट का परकोर्पोर्षन होता है और इस को हम लोग याद कर लेते हैं फी बरावर आई के नाम से भी वरावर किसके नाम से सब्सक्राइब मुख हूए नाम से वरादते हैं और आई की जो है विदुधारा है जिसको हम लोग लुए लेक्रिक कुरंट के नाम से जानते हैं सfeld लेक्ट्रिक कुरंट के नाम से जानते हैं सको अब यहां से देखो जाप सोपिंशलों की बात तो आप सिधाँ होते सब्सक्राइब भी बरावर यानि आप कर सकते विवांतर वटा परतिरोध अब फिर यदि आपसे कोई पूछ देगा परतिरोध बराबर क्या होगा दोस्तों परतिरोध बराबर क्या होगा सर्थ होगा विवांतर वटा विद्धार वटा विद्धार क्लियर है यह आपका ओम का नियम था ओम का किषका नियम है ओम का नियम है ओम को सिंबॉलिक रूप से आप इस तरह से प्रयोग करते हैं यानि ओम को सिंबॉलिक रूप से हम लोग इस तरह का प्रयोग करते हैं क्लियर है ओम का जो ठीक उल्टा होता है उसको महो बोलते हैं उस उसका सिंबॉल थी कुल्टा होगा देखिए हमने क्या बोला गोहर से समझेगा ओम ऐशा होगा और महो अपना ऐशा होगा ओम हमारा ऐशा होगा यह ओम है और यह महो है देखिए ओम होगा यह हमारा ओम था और यह हमारा क्या है दोस्तों महो है जब फिर आगे की बात जब आती है दोस्तों तो हम लोग परतिरोध की जब बात करते हैं मैं है परतिरोध की जब बात करते हैं तो इस पें दो चीजें पढ़ना है तो पढ़ना है और प्रम्त पर्रम पढ़नां साथ श्रीज और प्रम किकां परतिरोध कारेन वाश्रेम से प्रवाहित विद्धारा का विरोध करता है और प्रतिरोध की जब बात करेंगे तो प्रतिरोध का प्रतिरोध का एसाई मात्रक एसाई मात्रक ओम होता है क्या होता है क्लियर है प्रतिरोध का एसाई मात्रक क्या होता है ओम होता है इसका ठीक अगर भ्यूत कर्म बात करेंगे प्रतिरोध का जो भ्यूत कर्म होता है उसको हम लोग प्रतिरोध हकताब होता है क्या बहुत हैं सर परती रोधकता बोलते हैं और इसी को शालकता भी करता है लोग और इसका यूनिट की बात करेंगे तो महो होता है क्या होता है तो महो होता है या आप कहा सकते हो या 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 वाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवाइवा परतिरोध की जब चर्चा हम लोग करते हैं तो परतिरोध की चर्चा के दोरान क्या चीजें हमें गूलता है सबसे पहला आप से ये पुछा जाता है दोस्तों कि रेसिस्टेंस जो है रेसिस्टेंस को परभावित कौन करते हैं सबसे पहला ची इसको प्रभावित करता है उसका नाम है टैम्प्रेचर ताब यदि बढ़ा दिया जाए तो तो रेसिस्टेंस बढ़ जाता है यानि आप कह सकते हैं ताप बढ़ने से शालक का बढ़ती रोध यानि रेसिस्टेंस बढ़ता है तेमप्रेटर को बढ़ाने से इसका रेसिस्टेंस जो है वो क्या होगा सर बढ़ जाएगा आप दूसरा आता या सर्फ ऌल समझेगा दूसरा जब आता है और फहला नपेंट आप नहीं कि डिया Druck ना ने बढ़ा दिया जाए तो चालक का परतिरोध भी बढ़ता है यानि आप कह सकते हैं आर्फ प्रपोस्टनर हैं यानि आप कह सकते हैं चालक का चालक का परतिरोध उसकी लंबाई का चालक का परतिरोध उसकी लंबाई का समानों पाति होता है कि शमानुपाती होता है यह जो सिंबॉल है किसी को आप शमानुपाती कहते हैं अब सुनिएगा जब इसकी बात है यानि रेसिस्टेंस जो है यानि आप कह सकते हो परतिरोज परकोसनल होता है चालक की लंबाई का यानि शमानुपाती होता है ठीक है पहले बात ये बाते क्लियर हो गई सर दूसरी बातें यदि होगा बलंबाई का तीसरा आएगा सर तीसरा आएगा एरिया का यानि जिसको आप शत्रफल के नाम से जाते हैं ये बोला ये आर पर पोस्नल वान वाये यानि आप कह सकते हैं शालक का शालक का पड़तिरोध यानि रेसिस्टेंस अनुप्रस्त काट काट छत्रफल का ब्यूत कर्मानुपाती होता है इसको आप लोग इनुप्रस्त काट जो है इसको हम लोग क्रॉस सेक्सनल एरिया के नाम से जानते हैं अब देखिएगा जो अभी पिछले हमें लेक्चर में देखा पिछले टॉपिक में देखा था कि हमारा आया था आर पर्पोस्नल एल और यहां आया आर पर्पोस्नल इंवर्सली पर्पोस्नल वान वाई ए इस दोनों को एक साथ करेंगे सर्थ तो कुछ तो रिजल्ट मिलेगा देखिए क्या मिलने वाला है गौर से समझेगा हमने लिखा आर पर्पोस्नल एल आर पर्पोस्नल वान वाई ए यह इस इक्वेशन को और इस इक्वेशन को जब एक साथ हम लाते हैं तो देखिए क्या होगा आर पर्पोस्नल एल वाई हो जाएगा सर्थ यह पर्पोस्नल तो हटाना ही पड़ेगा पर्पोस्नल जब हटता तो रो आता है रो आता है यह कॉंस्टेंट है यह सर क्या है सरफ कंस्टेंट यह क्या है सर चालग का चालग का विशिस्ट परती रोद है इस ओ इसे आप लोग आप यह लोगते हैं कि अगर यहां से सवालाइगा आप से पूचेगा चालग का दिशिष्ट पर्ति रोध है इसका यूनिट कैसे निकालोगे तो क्या दिश्वाब दें तो सुनिएगा बात को यहां से रो बराबर क्या हो जाएगा रो बराबर हमारा होगा R into A by क्या L, cross multiply करोगे तो देख सकते हो रो किसके साथ है L के साथ है और यह हमारा cross multiply में यह आजाएगा, इसका ओम होता है A आपका area है meter square हो जाता है length हमारा meter है, cancel हो गया इसका unit होता है ohm meter, क्या होता है सर ohm meter, किसका unit सर यही जो आपका row है यही चालक का पिसिस्ट पढ़ती रो, या पढ़ती रो धक्ता का unit यदि पूछेगा यही रो का unit पूछेगा तो क्या होगा सर, ohm meter, clear है और इसका unit कर्म पूछेगा तो पर ohm per meter, clear है इसका यदि reverse, इसका यदि व्यूद कर्म पूछा जाए उल्टा पूछा जाए तो क्या होगा, one by row हो जाएगा यानि one by ohm meter होगा इसको आपके लिख सकते हो per ohm per meter, clear है चलिए, यह बात है आपके थे, resistance को लेकर थे resistance को लेकर थे आप देखो resistance का हम series parallel का भी चर्चा करेगा दोस्तों, इसके लिए आप सभी से request है, वीडियो को like जरूर करें, comment जरूर करें और share जरूर करें बहुत भूँद धन्वाद